श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित pradeep Mishra ji द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं ताकि आपको सभी उपाय आसानी से समझ में आ सकें। दोस्तों, शनिवार का दिन है, कल बहुत प्यारा सा दिन है और शनिवार के दिन अगर आप ये कुछ उपाय कर लेते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि की कमी नहीं होती है। साथ ही साथ अगर आपके घर में कोई बीमारी है, कोई रोग है जो कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है, लंबे अरसे से बीमारी चल रही है, तो आपको ये उपाय कर लेने हैं जिससे कि आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सके। देखिए, शनिवार के दिन कुछ ऐसे उपाय भी हैं जिस दिन महादेव को जल नहीं चढ़ाया जाता है। अगर वो उपाय आप करते हैं तो उसमें आपको महादेव के ऊपर जल नहीं चढ़ाना है। तो चलिए आज जान लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे उपाय हैं जो आप शनिवार के दिन कर सकते हैं और उससे आपको जो कि आपकी कोई मनोकामना है, जैसे कि मनोकामना आपकी पूर्ण नहीं हो रही है, महादेव आपकी परीक्षा ले रहे हैं, तो ये उपाय आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, लेना है समी पत्र, ठीक है। एक समी पत्र लेना है बहुत प्यारा सा। साथ में आपको लेना है एक लाल फूल। लाल फूल आप कोई सा भी ले सकते हैं, गुड़हल का ले सकते हैं या फिर आप ये गुलाब का ले सकते हैं, जो भी आपको मिल जाए लाल फूल वो ले लीजिएगा, ठीक है। उसके साथ आपको जाना है महादेव के मंदिर, एक लोटा जल भी ले जाना है। अब आप सोचेंगे कि एक लोटा जल क्यों ले जाना है, चलिए बता देते हैं। आपको लेके जाना है ये तीनों चीज़ें, महादेव के मंदिर जाना है, ठीक है। दोस्तों, आपको मंदिर जाना है, महादेव के शिवालय जाना है, वहाँ पर ये उपाय करना है। उपाय आप सुबह भी कर सकते हैं, प्रदोष काल में भी कर सकते हैं, ब्रह्म मुहूर्त में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये जो समी पत्र है वो आपको चढ़ाना है। सबसे पहले कहाँ पर चढ़ाना है, शिवलिंग के ऊपर ही महादेव का पूरा परिवार विराजमान है, आपको पता होगा। ये जो सीधे भाग में गणेश जी का, उल्टे तरफ कार्तिकेय जी, बीच में जो सांप जैसी कटी लाइन होती है वहाँ पर माता अशोक सुंदरी और शिवलिंग के पास में जो जगह होती है खाली जगह, वहाँ पर चौसठ योगिनी का स्थान होता है, ठीक है। माता पार्वती और माता अशोक सुंदरी के बीच में जो खाली स्थान आप देख रहे हैं वीडियो में, वहाँ पर आपको चढ़ानी है समी पत्र, चढ़ा देनी है। उसके बाद आपको जो लाल फूल है वो चढ़ाना है महादेव के ऊपर, ठीक है। जल नहीं चढ़ाना है महादेव के ऊपर, ये जो उपाय है इसमें। और जो आपके पास ला जो जल लेकर गए हैं वो समी पत्र के ऊपर चढ़ा देना है। जहाँ पर आपने समी पत्र चढ़ाया वहाँ पर ला ये जो जल है वो चढ़ा दीजिए, लाल फूल महादेव के ऊपर चढ़ा दीजिए, ठीक है। ये बहुत प्यारा सा उपाय है, आप जरूर से कर लीजिए। चलिए बढ़ लेते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ।
चलिए अब बढ़ लेते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, लेना है माखन, ठीक है, माखन लेना है और ये बहुत प्यारा सा उपाय है। इसके साथ साथ आपको लेना है एक बेलपत्र, और बेलपत्र कटी फटी नहीं होनी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। बेलपत्र लेने के बाद आपको लेना है एक लोटा जल। क्या लेना है? एक लोटा जल। जाना है आपको महादेव के मंदिर, ठीक है। मंदिर जाने के बाद आपको क्या करना है, जो वो माखन है वो आपको जो भोले बाबा की पिंडी है, शिवलिंग है, वहाँ पर पूरा लेपन कर देना है, जैसे आप चंदन का लेपन करते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जो बेलपत्र है वो महादेव के ऊपर चढ़ाना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए साथ में ही एक लोटा जल आपको चढ़ा देना है। इतना चढ़ा देना कि जो आपने माखन लगाया है ना वो छूट जाए, क्योंकि महादेव के ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं चढ़ानी चाहिए जिससे कि शिवलिंग को नुकसान हो, है ना, तो वो छूट जाए। इस तरीके से आप एक लोटा जल चढ़ा दीजिए। चलिए अब बढ़ लेते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ। यहाँ पर आपको लेना है पांच बेलपत्र। इच्छा पूर्ति के लिए, कामना पूर्ति के लिए ये उपाय है, बहुत प्यारा सा उपाय है। पांच बेलपत्र लीजिएगा, एक लोटा जल लेना है आपको, ठीक है। और आपको जाना है कहाँ, महादेव के मंदिर। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत प्यारा सा उपाय है। अगर आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पा रही है तो ये बहुत अच्छा मुहूर्त है, बहुत अच्छा दिन है, आप ये उपाय जरूर से करिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जो पांच बेलपत्र है, सबसे पहले गणेश जी के स्थान पर बेलपत्र चढ़ानी है। उसके बाद माता ये जो षडानंद कार्तिकेय हैं उनके ऊपर चढ़ानी है एक बेलपत्र। उसके बाद आपको माता अशोक सुंदरी के ऊपर एक बेलपत्र चढ़ानी है। और जो माता पार्वती, पार्वती मैया का जो कटी भाग है हस्तकमल, वहाँ पर एक बेलपत्र चढ़ा देनी है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जब आपने अशोक सुंदरी माता के ऊपर बेलपत्र चढ़ाई है, वहाँ पर आपको एक लोटा जल लेकर गए ना, वो आधा जल आपको चढ़ा देना है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत ज़रूरी है, इच्छा पूर्ति के लिए है, कामना पूर्ति के लिए ये प्यारा सा उपाय है, ज़रूर से करिएगा। आपको कहाँ चढ़ाना है, अशोक सुंदरी माता के स्थान पर, जहाँ पर आपने बेलपत्र चढ़ाया है वहाँ पर। डंडी का भाग किधर करना है, जलाधारी की तरफ, ठीक है। वहाँ पर आपको जल चढ़ा देना है। आधा जल चढ़ाने के बाद फिर आपको निकल के आना है बाहर, क्योंकि जो नंदीश्वर होते हैं, नंदी भगवान होते हैं, वो महादेव के सामने होते हैं और किसी मंदिर में सामने होते हैं, नहीं तो किसी मंदिर में बाहर बैठे होते हैं। तो फिर आपको क्या करना है, जो एक बेलपत्र बची है वो आपको क्या करना है, चढ़ाना है आपको नंदी के ऊपर, नंदीश्वर महादेव का नाम लेकर उठे हुए पैर पर आपको वो बेलपत्र चढ़ा देनी है। ध्यान से सुनिएगा, बेलपत्र उठे हुए पैर पर चढ़ानी है और उसके बाद जो आधा जल बचा था ना वो चढ़ा देना है नंदी भगवान के ऊपर। उनके कान में ओम का जाप करते हुए आपको कान में बोल देना है अपनी मनोकामना।
महादेव को देखते हुए नंदी जी के कान में अपनी मनोकामना बोल देनी है, जो भी मनोकामना है। उसके बाद फिर मंदिर के अंदर आना है और महादेव से अपना मनोकामना जो है वो आपको बोल देनी है, ठीक है। ये बहुत प्यारा सा उपाय है, पांच बेलपत्र का है, ये आप कल ज़रूर से कर लीजिए शनिवार के दिन, बहुत प्यारा सा उपाय है, ठीक है। चलिए अब बढ़ लेते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ। देखिए, अगर आपको लग रहा है कि आपकी जो आपके घर में धन लक्ष्मी की कमी हो रही है, लक्ष्मी आती है टिकती नहीं है, या फिर आपके घर में लक्ष्मी आ ही नहीं रही है, तो बहुत प्यारा सा उपाय है, आप किसी भी दिन कर सकते हैं ये उपाय। ऐसा नहीं है कि शनिवार को करना है, अगर हो सके तो शुक्रवार को करें, नहीं तो सोमवार को करें। एक कमलगट्टा महादेव के ऊपर चढ़ाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, माता अशोक सुंदरी से लेकर महादेव के ऊपर तक आपको जल चढ़ाना है। हो सके तो बेलपत्र हो तो माता अशोक सुंदरी के ऊपर बेलपत्र चढ़ा दें, ठीक है। और फिर जो बेलपत्र है वो आपको उठा लेनी है बेलपत्र, और जो कमल गट्टा आपने चढ़ाया था महादेव के ऊपर, वो कमल गट्टा आपको उठा लाना है वहाँ से, ठीक है। ये बात का ध्यान रखें कि कमल गट्टा आपको उठा लेना है। अगर आप लोटे में डालकर कमल गट्टा चढ़ाते हैं तो भी ठीक है, नहीं तो आप महादेव के ऊपर ऐसे ही चढ़ा सकते हैं। वो जो कमल गट्टा है वो लेकर आकर आप, आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए, जहाँ पर आप पैसा टका रखते हैं वहाँ पर रख दीजिए। फिर देखिए पांच सोमवार कर कर देखिए, आप पांच बार मतलब कर लीजिए, उसके बाद देखिए आपके घर में लक्ष्मी टिकने लगेगी, ठीक है। बहुत प्यारा सा उपाय है। गुरुजी अपनी कथा में अक्सर बताते रहते हैं कि अगर लक्ष्मी नहीं टिकती तो कमलगट्टा का जल चढ़ाइए, देखिए फिर कैसे लक्ष्मी नहीं टिकती है। तो दोस्तों ये कुछ उपाय थे जो कि हमने आपके साथ शेयर किए, गुरुजी द्वारा बताए गए उपाय हैं, आप ज़रूर से करिएगा। अगर आपके घर में कोई बीमारी है, कष्ट है या फिर लक्ष्मी नहीं टिक रही है तो ये उपाय ज़रूर से कर लीजिएगा, ठीक है। आप सुबह भी कर सकते हैं, प्रदोष काल में भी कर सकते हैं। हो सके तो प्रदोष काल में करिएगा। प्रदोष काल दिन का एक ऐसा पहर होता है जिस समय महादेव आप अपनी मंदिर में विराजमान होते हैं, मतलब धरती पर वो आते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव अवश्य लिखें। मिलते हैं दूसरे विशेष उपाय की वीडियो।